मान लो आप लोग के पास दो एल्गोरिदम है, एक एल्गोरिदम आपको लिख के दिया है शुभम ने और एक एल्गोरिदम आपको लिख के दिया है रोहन ने। इन दोनों ने जो एल्गोरिदम लिखा है किसी एरे को मान लो सॉर्ट करने का एल्गोरिदम है वो, तो इन दोनों में से किसका एल्गोरिदम बेहतर है और कितना बेहतर है, ये अनुमान आप कैसे लगाओगे, ये आज का वीडियो आप लोगों को बताएगा। Asymptotic Notations के बारे में हम लोग थोड़ी बात करेंगे। हमने ऑर्डर की बात करी थी, अगर आप लोगों ने playlist एक्सेस नहीं करी है data structures and algorithms की तो ज़रूर नीचे एक्सेस कर लेना। आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर मैं आप लोग को सब कुछ दे दूंगा। और ये जो पीडीएफ नोट्स मैंने आप लोग के लिए बनाए हुए हैं जिसमें मैंने ए टू जेड सब कुछ जो अभी इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और पुराने वीडियोज़ के भी नोट्स हैं, फ्यूचर वीडियोज़ के भी डालूंगा, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ज़रूर डाउनलोड करना। बात करते हैं अब लोग हम यहाँ पर Asymptotic Notations की। किसी भी एल्गोरिदम को एक दूसरे एल्गोरिदम से कंपेयर करने के लिए हम लोग Asymptotic Notations का इस्तेमाल करते हैं। हमारे पास प्राइमरीली तीन तरह की Asymptotic Notations होती हैं, Big O, Big Theta और Big Omega. ठीक है, अब इन तीनों में क्या डिफरेंस है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप इसको किसी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, अगर आप लोग किसी इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से देखें। लेकिन आज जो मैं आप लोगों को बताऊंगा वो आपके सारे डाउट्स क्लियर कर देगा और इतना आसान भाषा में बताऊंगा कि अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा तो मैं गारंटी लेता हूं आपको ये तीनों नोटेशन समझ में आएंगी। विद that said मैं यहाँ पर स्टार्ट करूंगा Big O के साथ, ठीक है। और Big O की जो डेफिनेशन है उसके बारे में बात करेंगे और इसको बड़ा ओ जो होता है हमारा इंग्लिश का, उससे रिप्रेजेंट किया जाता है। अब Big O क्या है, इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं। A function fn is said to be Big O of Gn if and only if there exists a constant C and a constant N naught such that 0 less than equal to Fn is less than equal to CGN. अब आप कहोगे क्या मैं इस डेफिनेशन को रट के बैठा हूं? ऑब्वियसली नहीं, मैंने इस डेफिनेशन को ग्राफिकल वे में समझा है। मैं जब ये डेफिनेशन बोल रहा था अभी तो मैं विजुअलाइज कर रहा था एक ग्राफ अपने दिमाग में जो आपको मैं बताऊंगा और आप भी मेरी तरह इस डेफिनेशन को बोल पाएंगे जैसे मैं बोल रहा था। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि मैं इसको रट के बैठा हूं, मैंने याद करी, नहीं, मैंने याद नहीं करी। मैं यहाँ पर लिखता हूँ अ फंक्शन, मैं यहाँ पर लिखता हूँ a function F N is said to be said to be big O of G N if and only if, यहां पर देखो क्या कंडीशन है, there exist constants, there exist a pair of constants या constant C and a constant। ये सारी डेफिनेशन मैंने नोट्स में लिखा रखी है, आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Such that Zero less than equal to F N is less than equal to C G N, ठीक है। और ये C multiply by G N है, सी एक कांस्टेंट है और ये मल्टीप्लाई हो रहा है जी एन से। जी एन क्या है? जो Big O के अंदर होता है, जैसे कि n, n square, n log n, जो भी Big O के अंदर आपको दिखता है कि ये एल्गोरिथम Big O of 1 है, Big O of n है, Big O of n log n है, Big O of n square है, कुछ भी हो सकता है एल्गोरिथम। ये जी एन है जो यहाँ पर होगा, और जो आपका फंक्शन है, अब ये फंक्शन क्या होगा हमारे लिए जब हम algorithms का एनालिसिस कर रहे हैं, तो वैसे मैथमेटिकली ये फंक्शन कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब हम एनालिसिस करते हैं algorithms का, किन्हीं दो algorithms को कंपेयर करते हैं, तब ये एफ एन होगा टाइम, और एन क्या है? इनपुट, ठीक है, इनपुट का साइज। जैसे कि अगर मैं पाँच एलिमेंट्स के लिए, यानी कि पाँच, अ, साइज के एरे के लिए रन कर रहा हूँ एक एल्गोरिदम को, और मैं पंद्रह के लिए रन कर रहा हूँ, तो एन की वैल्यू पाँच और पंद्रह होगी। तो एन आपको पता है कि इनपुट साइज है, एफ एन आपको पता है कि ये फंक्शन है, अ, टाइम जो है आपका एल्गोरिदम का ले रहा है जो वो है, ठीक है। और उसके बाद जी एन क्या है? जी एन आपका वो फंक्शन है जो Big O के अंदर आएगा, जो आप कहोगे बाद में कि ये जो एफ एन है वो Big O of G N है, ठीक है। तो ये डेफिनेशन को अब मैं समझाता हूँ आप लोगों को। मैं कहता हूँ कि आप एफ एन को लिखो यहाँ पर, और आप जीरो को लिखो यहाँ पर, और आप जी एन को लिखो यहाँ पर। अगर आप एक ऐसा कांस्टेंट सी ढूंढ पाए जिससे कि, यानी कि सच दैट ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो पा रही है for all n greater than equal to n naught, for n greater than equal to n naught, तो ये डेफिनेशन हो गई। मैं पेन चेंज करूँगा, ग्राफ आप लोगों को बताऊँगा, बट पहले डेफिनेशन को ढंग से समझाऊँगा, ग्राफ ऐसे ही नहीं बताऊँगा। ये डेफिनेशन क्या है, क्या रही है, मतलब क्या है ये, क्या F N G N. F N वो फंक्शन है, जैसे मान लो n square plus n plus three, ये एक फंक्शन हो सकता है एफ एन, ठीक है। अब मैं अगर प्रूव करना चाहता हूँ ये Big O of n cube है या एन स्क्वायर है या जो भी है, तो मैं क्या करूँगा, अपने फंक्शन यहाँ पे लगा दूँगा और सी और एन नॉट ढूँढने की कोशिश करूँगा, such that n greater than equal to n naught, यानी कि मैं एक ऐसा नंबर ढूंढना चाहता हूँ, ध्यान से सुनना, मैं एक ऐसा नंबर ढूंढना चाहता हूँ जिससे बड़ा कोई भी नंबर इस समीकरण को संतुष्ट करता हो, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता हो, इस समीकरण को संतुष्ट करता हो, ठीक है। एक ऐसा मैं एन नॉट ढूंढना चाहता हूँ कि उस नंबर से बड़ा कोई भी एन ले लो भाई, ये इक्वेशन अपना जो सच्चाई है, इसकी जो वैलिडिटी है वो वैलिड रहेगी।
अगर आपने कोई ऐसा कांस्टेंट सी और एन नॉट ढूंढ पाए तो F N is big O of G N, नहीं ढूंढ पाए तो नहीं है F N big O of G N. ये मैथमेटिकल डेफिनेशन है, ठीक है, Big O की। तो एक काम करता हूं मैं यहाँ पर, मैं आप लोगों को एक सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। मैं देता हूँ आपको एन क्यूब प्लस वन का, ठीक है। एफ एन मेरा है एन क्यूब प्लस वन और जी एन मान लो मेरा है, यानी कि क्या ये big O of N cube है या नहीं, ये मैं देखना चाहता हूँ, या फिर क्या ये big O of N to the power four है या नहीं, ये मैं चेक करना चाहता हूँ, ठीक है। ध्यान से देखना। अब मैं ये चेक करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले लिखूंगा जीरो, फिर लिखूंगा less than equal to F N क्या है मेरा, एन क्यूब प्लस वन, ठीक है। और यहाँ पर मैं कोई सी ढूंढने की कोशिश करूंगा और यहाँ लिख दूंगा N to the power four, ठीक है। और यहाँ पर एक सी ढूंढने की मैं कोशिश करूंगा। अब देखते जाओ आप यहाँ पर क्या होगा। मैं यहाँ पर चाहता हूँ एक ऐसा कांस्टेंट रखना ताकि एन क्यूब जो हो, एन क्यूब प्लस वन जो है वो छोटा हो N to the power four से। अच्छा, टू के लिए इसको देखते हैं चला के। टू के लिए N to the power four क्या होगा, सोलह होगा, और ये क्या होगा, नौ होगा, two to the power three eight होगा, एट प्लस वन नाइन होगा। तो ये टू के लिए सेटिस्फाई हो गई इक्वेशन। अब आप अगर टू से बड़ा भी कोई नंबर रखोगे तो हमेशा N to the power four N to the power three plus one से बड़ा ही होगा, हमेशा बड़ा ही होगा। आप इस चीज को वेरीफाई कर सकते हो N to the power three plus one या और N to the power four का ग्राफ बना के। आप हमेशा देखोगे कि N to the power four का graph N to the power three plus one के ग्राफ से ऊपर निकल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर इन डिटेल्स में मैं जाना नहीं चाहता, यहाँ पर आप मुझे ट्रस्ट करो। N to the power four जो है, वैसे भी इंट्यूशन से भी अगर आप देखो कि किसी नंबर को टू द पावर फोर किया जा रहा है, एन एक बहुत बड़ा नंबर है और वन जो है उसमें जोड़ना नेग्लिजिबल इफेक्ट लाएगा, तो ये c is equal to one के लिए और n naught is equal to two के लिए सेटिस्फाई हो रही है, इसीलिए F N is big O of N to the power four. अब आप लोग कहोगे कि यार पिछला जो वीडियो था उसमें थोड़ी टाइम कॉम्प्लेक्सिटियां निकाली थी हमने, वहां तो हमने कहा था कि यार वन हटा दो N to the power three कर दिया था, तो क्या ये big O of N to the power three नहीं है? चेक कर लेते हैं यार, आ जाओ चेक कर लेते हैं, इस, इस बात को भी वेरीफाई कर लेते हैं कि क्या ये big O of N to the power three है या नहीं है। अब मुझे तलाश है एक ऐसे कांस्टेंट सी की, एक ऐसे कांस्टेंट सी की तलाश है मुझे सच दैट क्या हो, c n to the power three जो है बड़ा हो जाए n to the power three plus one से। अच्छा एक काम करता हूँ, c को यहाँ पर दो डाल के देखता हूँ, ठीक है, या फिर c रहने देता हूँ, मैं n की वैल्यू दो डाल के देखता हूँ, ये तो नौ हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, n की वैल्यू अगर मैं दो डालूंगा तो ये आठ हो जाएगा, ठीक है। अगर मैंने c की वैल्यू दो डाल दी अगर मैंने सी की वैल्यू दो डाल दी तब आप देखोगे कि ये सोलह हो जाएगा, ठीक है। फिर मैं इसमें तीन डालूं, चार डालूं, कुछ भी डालूं, एन की वैल्यू जो है यहाँ पर two n to the power three जो है हमेशा बड़ा होगा इससे। ये आप ग्राफ बना के वेरीफाई कर सकते हो। इसीलिए ये Big O ऑफ, यहाँ पर एन नॉट की वैल्यू भी लिख देता हूँ। एन नॉट की वैल्यू मैंने यहाँ पर वन ले ली है, टू ले ली है, सॉरी मैंने टू ले लिया एन नॉट की वैल्यू। आप एन नॉट को और बड़ा करोगे अगर तो आप और भी ईजिली इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर पाओगे, बट the goal is कि कोई सी और कोई एन नॉट की वैल्यू आप लोगों को मिल जानी चाहिए। अगर मिल पा रही है तो ये Big O है, तो ये big O of n cube भी है, ये big O of n cube भी है, ये big O of n to the power four भी है। ये चल क्या रहा है? अब ये बात आप लोगों को मैं अभी बताऊंगा कि जब आप Big O कैलकुलेट करते हो तो अगर कोई भी F N big O of n to the power three है तो वो automatically big O of n to the power four भी होता है और big O of n to the power five भी होता है। तो Big O की कुछ डेफिनेशन ही कुछ इस हिसाब से है, ठीक है। तो अगर आपको Big O में किसी एल्गोरिथम की कॉम्प्लेक्सिटी निकालनी है तो कभी भी इंटरव्यूअर को ये मत कहना big O of n to the power thirty है, क्योंकि ये big O of n to the power thirty है एक्चुअल में, मैथमेटिकल डेफिनेशन के हिसाब से है, but the best answer is कि आप मिनिमम जी एन लेके चलो और आप n to the power three report करो, n to the power three report करो आंसर, ठीक है। हमेशा आपको ये बात याद रखनी है। तो ये जो मैंने अभी बताया, ये इक्वेशन बनाई, ये सब करा, इतना काम, क्या ये मतलब कहना क्या चाहता है ये, ये मैं अब आप लोगों को ग्राफ से बताऊंगा। और मैंने इतनी तेज डेफिनेशन कैसे बोल दी? क्या मैं याद करके बैठा था? नहीं, याद करके मैं नहीं बैठा था। मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ कि मैंने इतनी तेज डेफिनेशन कैसे बोल दी। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि एक फंक्शन मैं बना रहा हूँ, ठीक है, एक फंक्शन बना रहा हूँ, ये है एफ एन, ठीक है, और मैं एक और फंक्शन बना रहा हूं यहाँ पर, यह है मेरा सी जी एन, ठीक है। अब आप लोग मुझे एक बात बताओ, अगर ये मैं एन नॉट ले लूं, I hope आपको दिख रहा होगा, अगर ये मैं एन नॉट ले लूं यहाँ पर, यहां मैं ले लूं एन नॉट, तो क्या सी जी एन हमेशा एफ एन के ऊपर है या नहीं है, एन नॉट से बड़ी वैल्यूज के लिए? तो ये जो Big O की डेफिनेशन है ये सिंपली एक बात कहती है बड़े प्यार से, कहती है देखो कोई एन नॉट की बड़ी वैल्यू चुनो जिसके बाद से, ध्यान से सुनना, जिसके बाद से सी जी एन हमेशा एफ एन से बड़ा होता हो, यानी कि हमेशा ही बड़ा होता हो सारी वैल्यूज के लिए, ठीक है, तब होगा F N big O of G N, ठीक है। मतलब ये है इस पूरे स्टोरी का कि सी जी एन एफ एन से हमेशा बड़ा है, ठीक है। कुल मिला के बात यह है कि इसके ऊपर ऊपर रहता है और एफ एन जो है इसके नीचे ही मंडराता रहता है और सी जी एन एफ एन के ऊपर मंडराता रहता है। कहानी बस इतनी सी है, ज्यादा कॉम्प्लिकेट मत करो। और ये जो मैथमेटिकल डेफिनेशन है वो यही कह रही है कुल मिला के कि भाई देखो जो एफ एन है वो सी जी एन से नीचे है, अब अगर मैं पूछूँ यहाँ पर आपसे कि अगर कोई चीज़ एन क्यूब के नीचे है तो यार वो n to the power four के भी नीचे ही होगी, वो n to the power six के भी नीचे ही होगी। मैं कोई ना कोई कांस्टेंट ऐसा ढूंढ ही लूँगा कि अगर कोई चीज़ सी एन क्यूब के नीचे है तो वो किसी और c dash n to the power four के नीचे होगी। मैं ऐसा कांस्टेंट ढूंढ ही लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिला के बात ये आ जाती है कि आपका जो एफ एन है वो सी जी एन के नीचे मंडरा रहा है। तो अगर आपको रिपोर्ट करना है अपना आंसर Big O के टर्म में, तो आप क्या करोगे, कोई भी एक ऐसा बड़ा फंक्शन ले लोगे such that c into G N के नीचे हो एफ एन, ठीक है, ओके। और ये एन नॉट आपको मिल ही जाएगा, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, एन नॉट आपको मिल ही जाएगा अगर आपका जो सी जी एन है वो ऊपर है एफ एन के। और एन नॉट से पहले क्या हुआ है उसको भूल जाओ। एन नॉट से पहले देखो कई बार इंटरसेक्ट कर रहे हैं, मे बी यहाँ पर एन नॉट से थोड़ा ही पहले सी जी एन छोटा था एफ एन से, उससे हमें मतलब नहीं है, इस एरिया से हमें मतलब नहीं है। हमने इसीलिए कहा है for all n greater than equal to N naught, हमें इस एरिया से मतलब है, एन नॉट के बाद वाला जो एरिया है उससे मतलब है हमको, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिला के हम यह कहना चाहते हैं कि सी जी एन ऊपर है एफ एन के, ये Big O की डेफिनेशन है, ठीक है, ये Big O की डेफिनेशन है मैथमेटिकल। चलो अब यहाँ पर क्या करेंगे, Big Omega की डेफिनेशन को देखेंगे और मैं यहाँ पर थोड़ा सा रिपेयर करूँगा उसी चीज़ को जो मैंने लिखा है, और मैं पूरा बोर्ड ना मिटाते हुए मैं सिर्फ उतना मिटाऊँगा जितना मैं Big Omega की डेफिनेशन आपको बता दूँ। इससे आप लोगों को एक और चीज़ पता चलेगी कि जो Big Omega है ना वो Big O से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है। देखना आप लोग, मज़ा आएगा आप लोग को। मैं क्या करूँगा यहाँ पर सी जी एन और एफ एन को स्वैप कर दूँगा, ठीक है। आप देखते जाओ कैसा शॉर्टकट मारूँगा मैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सी जी एन और एफ एन को स्वैप कर दूँगा। वहाँ स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ पर जहाँ पर मैंने एफ एन लिखा था इस बार मैंने वहाँ सी जी एन लिख दिया और मैं ऐसे कर दूँगा। तो मैंने सी जी एन और एफ एन को अदला बदली कर दिया। अब अदला बदली करा है तो यहाँ पर क्या होगा, मैं एग्जाम्पल भी मिटा लेता हूँ। अदला बदली मैंने करा है अगर, तो मैं ऊपर ग्राफ में भी अदला बदली करूँगा और अब आप खुद समझ जाओगे कि Big Omega क्या कहता है। Big Omega भी बहुत सिंपल सी कहानी कहता है, कहता है कि यार देखो ऐसा है कि हमेशा F N C G N के ऊपर रहे, ठीक है। मेरा हाथ गंदा हो गया यहाँ पर बट कोई बात नहीं। तो यहाँ पर एफ एन और सी जी एन, तो यहाँ पर सेम डेफिनेशन है, एकदम सेम डेफिनेशन है, बिल्कुल टेंशन ही मत लेना, एकदम सेम चीज है। बस ये है कि एफ एन ऊपर है, पिछले केस में एफ एन नीचे लटक रहा था सी जी एन के, अब क्या है एफ एन क्या हुआ ऊपर आ गया सी जी एन के। तो ये डेफिनेशन बस ये कहती है कि एफ एन का लोअर बाउंड इसको बाउंड करती है नीचे से, ठीक है। एफ एन का एक लोअर बाउंड है अगर सी जी एन, तो F N is big O of big omega of, I am sorry, big omega of G N, वरना नहीं है। अगर आप सी और एन नॉट नहीं ढूंढ पाए such that this equation is satisfied, तो क्या है आपका Big Omega of G N नहीं होगी एफ एन, ठीक है। तो आप लोग को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अभी सिंपल सी कहानी है कि जो आपका Big O था उसमें सी जी एन ऊपर था और ये सी जी एन इधर था, एफ एन इधर था। अब इस इक्वेशन का क्या मतलब है? इस इक्वेशन का मतलब ये है कि जो एफ एन फंक्शन है, जो एफ एन फंक्शन है वो हमेशा इससे बड़ा है, ठीक है। यानी कि मैं कांस्टेंट ढूंढ सकता हूं सच दैट इससे बड़ा हो हमेशा एफ एन, ठीक है, सी जी एन से, for all n greater than equal to N naught. अब जैसे कि मैं अगर एन क्यूब प्लस वन ले लूं, ये Big Omega ऑफ वन है, है ये Big Omega ऑफ वन। क्यों है Big Omega ऑफ वन? मैंने वन ले लिया एक फंक्शन, ठीक है, मेरा क्या है जी एन वन है, तो मैं लिखूंगा c less than equal to zero less than equal to n cube plus one यहाँ पर मैंने ले लिया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं अब सी की वैल्यू को वन ले लूंगा आराम से, ये जीरो आ गया यहाँ पर, एन क्यूब प्लस वन ये हमेशा सेटिस्फाई होता है, देख लो एन क्यूब प्लस वन बड़ा ही रहने वाला है वन से, और एन की वैल्यू जो एन नॉट है मेरी उसको मैं उसको भी वन ले लेता हूँ, मैं दो भी ले सकता हूँ, तीन भी ले सकता हूँ, आप देख लो ये इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, तो इसीलिए n cube plus one is big omega of one. तो अब आप लोग कहोगे कि यार ये Big Omega और Big O ने एल्गोरिदम के रन टाइम की एक अच्छी पिक्चर नहीं दी, एक अच्छा फोटो खींच के नहीं दिया, ठीक है, तो एक अच्छी पिक्चर नहीं दी इसने एल्गोरिदम की, तो कौन देगा, तो कौन देगा? मैं बताता हूँ कौन देगा, Big Theta देगा वो। तो आपको Big O समझ में आया, आपको Big Omega समझ में आया। मैंने यहाँ पर ओ लिख दिया यार, मुझे इसको ओमेगा लिखना था, कोई बात नहीं यार, आपने उतना तो ऑटो करेक्ट कर ही लिया होगा, Big Omega लिखना था मुझे। आपने Big O समझा, आपने Big Omega समझा। अब मैं आप लोगों को Big Theta बताऊंगा और एक बात और बताऊंगा Big Theta के साथ। Big Theta ही हमेशा आप लोग को रिपोर्ट करना है। अब Big Theta क्या होता है, एक बहुत सिंपल डेफिनेशन, कोई भी F N is big theta of G N, कोई भी एफ एन अगर फंक्शन में आपको देता हूं वो होगा big theta of G N if and only if it is big O and big omega. मैंने यहाँ पर फिर से Big O लिख दिया था जब मैं Big Omega बता रहा था, बट Big Omega कर लेना उसको आप लोग, तो उतना तो ऑटो करेक्ट कर ही लोगे आप। तो यहाँ पर अगर कोई भी F N big theta of G N है, कोई भी F N big theta of G N है, तो वो Big Omega जी एन भी है और Big O जी एन भी है, दोनों हो जाएंगे एक टाइम पर, उसे कहते हैं Big Theta. और ये इस एफ एन को एक टाइट ऊपर और नीचे दोनों से बाउंड देता है और ये एक अच्छा आ, सूत्र होता है एल्गोरिदम के रन टाइम को बताने का कि दो एल्गोरिदम को अगर मैं कंपेयर कर रहा हूं, एक अच्छा पैमाना आपको देता है algorithms को कंपेयर करने का, ठीक है। सो Big Omega मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया, अब मैं यहाँ पर Big Theta पे आ जाता हूँ, ठीक है। पहले मैंने Big O बताया आपको, फिर Big Omega बताया और Big Theta पे आ जाता हूँ, ठीक है। A function fn is said to be big theta of gn if there exists a constant c and a constant n naught such that, such that ये, क्योंकि ये Big Omega तो है, उसी के साथ साथ ये Big O भी है, ठीक है। तो यहां पर c of, sorry मैं इसको डस्टर से मिटा लेता हूं यार, नीला नीला हो जा रहा है ये। यहां पर मैं लिखूंगा fn और यहां पर मैं लिखूंगा c of gn, या जीरो लिखूंगा। और जरूरी नहीं है कांस्टेंट सेम हो तो इसको c1 c2 कर लेते हैं, या c1 मैं इसको कर लेता हूं क्योंकि किसी को भी c1 c2 ले सकते हो, that is totally fine यार, ठीक है। और ये करने के बाद आप देखो fn बड़ा है जीरो से, यहाँ भी fn बड़ा है जीरो से, ठीक है। और c2 जो है वो fn से छोटा है, लेकिन ये वाला जो c2 gn जो है वो fn से छोटा है, c1 gn fn से बड़ा है। तो क्या मैं इन दोनों इक्वेशन को कुछ ऐसे नहीं लिख सकता? मैं यहां पर करूंगा c2 gn is less than equal to fn is less than equal to c1 gn, लिख सकता हूं ना। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ ही जो इक्वेशन मैंने अभी यहां पर लिखी, c2 gn नीचे और उसी के साथ साथ c1 gn ऊपर है, ठीक है। c1 gn क्या है, ऊपर है। तो आपको दोनों तरफ से बाउंड्स मिले, लोअर बाउंड और अपर बाउंड fn के। इसका मतलब अगर कोई चीज को आप Big Theta के हिसाब से रिप्रेजेंट कर रहे हो तो वो एल्गोरिदम के रन टाइम की बेस्ट पिक्चर आप लोगों को देगा। इसीलिए कभी भी आपसे पूछा जाए Big O बताओ तो आप Big Theta रिपोर्ट करना, क्योंकि कोई चीज अगर Big Theta है तो वो Big O भी है, तो आप Big Theta रिपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो Big Theta आप लोगों को आपके Big O का बेस्ट आंसर है, मैं बता रहा हूं Big O का बेस्ट आंसर है। कोई Big O पूछे आप Big Theta बताओ उसको, Big Theta जो आप बताओगे वो एक टाइटर बाउंड होगा ऊपर से और नीचे से, आपको एक अच्छी पिक्चर देगा एफ एन की, कि जो एफ एन है आपका वो ऑर्डर ऑफ क्या है। तो जब भी ऑर्डर ऑफ बोला जाता है तो हम Big Theta की बात करते हैं, ठीक है। तो Big Theta का मतलब ये है कि जो एफ एन है वो किन दो सी टू जी एन और सी वन जी एन के बीच में सैंडविच्ड है, ठीक है। तो ये सैंडविच्ड हो गया, देखो इन दोनों के बीच में सैंडविच के अंदर होता है ना जैसे एक चीज का स्लाइस, वो एफ एन दिख रहा है अभी इस टाइम पर, ठीक है। सो आपको भी ये चीज जो है क्लियर हो जानी चाहिए कि Big O क्या है, Big Omega क्या है, Big Theta क्या है। अब आप में से कई लोग बोलोगे यार ये थोड़ा सा ज्यादा मैथमेटिकल हो गया, क्या ये आपसे पूछा जाएगा इंटरव्यू में? नहीं, इतने सारे फंक्शन डेफिनेशन वगैरह नहीं पूछे जाएंगे, बट मैंने आप लोगों को बताया एक अच्छी समझ के लिए, क्योंकि इससे मैंने ये ग्राफ बनाना था। अब ये ग्राफ अगर आपने याद कर लिया तो आप अपने आप बोलोगे। मैं Big Theta की डेफिनेशन भी आपको बता देता हूं वैसे ही बोल के। A function fn is said to be Big Theta of gn if there exists a constant c1, c2 and n naught such that 0 less than equal to fn, uh, less than equal to c1 gn और 0 less than equal to c2 gn less than equal to fn। ये देख के ही बताओ आप, ये देख के बता सकते हो, ठीक है, for all n greater than equal to n naught, ठीक है। तो ये आप दोनों डिक्टेट कर सकते हो इस ग्राफ को देख के क्वेश्चंस को, ठीक है। सो I hope ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आप लोगों को। और, अ, ये एकदम बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, कभी भी कोई आपसे पूछे एक फंक्शन देखे कि क्या ये Big Omega है, क्या ये Big Theta है, आपने इस इक्वेशन में बैठा के सॉल्व कर लेना। ये आपका गेट वगैरह में आ सकता है एग्जाम में, या फिर आपका कभी-कभी सब्जेक्टिव पेपर में भी आ सकता है, बट ज़्यादातर Asymptotic Notations का जो क्वेश्चन है वो आता है ऑर्डर ऑफ को लेके। इस, इसका ऑर्डर बताओ, इस एल्गोरिथम का रन टाइम बताओ कि इसका क्या ऑर्डर है, ठीक है। तो आपको Big O of n, Big O of n square, Big O of n log n, Big O of n to the power n, Big O of, मतलब जिस हिसाब से आपको, आ, जो भी आपका Big Theta है वो आपको रिपोर्ट करना होता है, ठीक है, as simple as that. So I hope ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, मैंने आप लोगों को ये चीज़ समझा दी होगी। अब मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं बहुत अच्छे नोट्स, ठीक है, जिसमें मैंने ये सारी डेफिनेशन बड़े प्यार से बताई हुई है विद ग्राफ्स, और कलर पेन से यूज़ किया है मैंने ग्राफ की लाइनों को बनाने के लिए, अलग-अलग मैंने कलर से बनाया है ग्राफ, ताकि आप लोगों को एक क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो, अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो। तो I don't think कि आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली है इस चीज़ को समझने में। अगर आप लोग इसके नोट्स ले रहे थे that is fine, but मैंने आप लोगों के लिए नोट्स बना रखे हैं, एकदम प्रिसाइजली लिखा है मैंने। यहाँ पर मिटाना भूल गया था, जैसे Big Theta करना भूल गया था इसको, but you got the point, Big Omega क्या है, Big O क्या है, Big Theta क्या है। सो, मैंने नोट्स बना रखे हैं, आपको पीडीएफ डाउनलोड मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन से, ज़रूर कर लेना उसको। उसी के साथ साथ कभी भी वीडियो आने का, अभी बहुत सारे लोग पूछते हैं कभी कभी वीडियो ऐसे नहीं आ पाता है, डिले हो जाता है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं इंस्टाग्राम पे डाल देता हूँ अपनी स्टोरी में। तो इंस्टाग्राम पे अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में या पिन कमेंट में मैं अपना इंस्टा आपको दे दूंगा, आप फॉलो कर सकते हो, आप अपडेटेड रहोगे कब कौन सा वीडियो आ रहा है, कभी कोई नोट्स मैं सप्लाई कर रहा हूँ किसी पुराने वीडियो के, वो सब चीज़ें मैं इंस्टाग्राम पे स्टोरी में डालता रहता हूँ, ठीक है। तो आप लोग को मिल जानी है अगर आप लोग फॉलो कर लोगे तो। अब एक काम करूँगा, मैं चलूँगा अपने नोट्स की तरफ, और नोट्स की तरफ चल के वहाँ पर थोड़ा नोट्स में हम देखेंगे कि क्या है, किस तरह से चीज़ें स्ट्रक्चर करी है मैंने। चलो चलते हैं और नोट्स को देखते हैं, वहाँ से एक क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे।
सो गाइज ये रहे वो नोट्स जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं ताकि आप लोग जो है रिवीजन कर पाओ सही से, और उसी के साथ साथ एक एक चीज़ मैंने एक्यूरेटली लिखी हुई है यहाँ पर। तो मैंने स्टार्ट किया है नोट्स के अंदर Asymptotic Notation की डेफिनेशन, और उसके बाद Big O, Big Omega और Big Theta तीनों के ग्राफ बनवाए हुए हैं। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूँ, अगर आप लोगों ने अभी तक ये playlist एक्सेस नहीं करी है, नहीं ये वाली नहीं, मैंने एक अलग से playlist बनाई है डी एस Algo की, अगर ये नहीं करी है, इसमें बहुत सारे वीडियोस आपको एडेड मिलेंगे। अगर आप लोग इसको देख रहे हो फ्यूचर में, मैं बहुत जल्दी बहुत सारे वीडियोस इसमें ऐड करूँगा, तो इसमें बहुत सारे वीडियोस रहेंगे। आप इसको यहाँ क्लिक करके बुक मार्क कर लेना और यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। उससे क्या होगा कि जो playlist है वो आपके यहाँ पर आ जाएगी और आप कभी भी इसको एक्सेस कर पाएंगे क्लिक करके। उसी के साथ साथ इस तरह के नोट्स बनाने में बहुत मेहनत लगती है और मैं हर कोर्स के नोट्स रिलीज़ भी नहीं करता हूँ कि बहुत सारा टाइम जाता है, वीडियो बनाने से कई ज़्यादा टाइम जाता है ये सारे पेन चेंज करके नोट्स लिखने में। लेकिन जब भी मैं बनाता हूँ तो मैं एक चीज़ इंश्योर करता हूँ कि नोट्स जो प्रोवाइड कर रहा हूँ वो बेस्ट हों। कोई भी आप देखें उसको जब भी रिवाइज़ करें तो आपको लगे कि हाँ यार ये बेस्ट पॉसिबल नोट्स हैं डी एस Algo के। तो काइंडली शेयर करो यार playlist को ज़्यादा से ज़्यादा। आप लोग अगर लाइक और शेयर करोगे वीडियोस को तो इस तरह के मैं और भी आप लोगों के लिए कोर्सेज़ के नोट्स वगैरह प्रोवाइड करा पाऊँगा फ्री में। अब यहाँ पर आ जाते हैं Asymptotic Notation की Big O नोटेशन में। हमने यहाँ पर डेफिनेशन देखी Big O की, हमने देखा कि एफ एन जो है वो ज़ीरो टू सी और सी ऑफ जी एन तक जा रहा था और ये जो है अपर बाउंड को डिस्क्राइब करता है कि वो कौन सा फंक्शन है जिसके नीचे नीचे हमेशा एफ एन रहेगा। और हमने इस चीज़ को ग्राफ में भी देखा था। यहाँ पर मैंने देखो सी जी एन को ऊपर रखा हुआ है और एफ एन को नीचे रखा हुआ है। तो कोई भी चीज़ अगर Big O of N square है, कोई भी चीज़ का मतलब है कोई भी एफ एन अगर Big O of N square है तो वो Big O of N to the power four भी होगा, Big O of N to the power eight भी होगा और Big O of N to the power twelve, thirteen, fourteen वो सब भी होगा, क्योंकि वो सारे ग्राफ्स जो हैं वो उसके ऊपर ही आने वाले हैं। तो ये चीज़ I hope clear हो गई होगी आपको। फिर हमने Big Omega में देखा कि जो सी ऑफ जी एन था वो नीचे आ जा रहा था बस, और बाकी पूरी डेफिनेशन सेम थी कि कोई एक एन नॉट हम ढूंढ ले जिसके बाद ग्राफ जो है कंसिस्टेंटली हमेशा सी जी एन को Big Omega के केस में नीचे नीचे दिखाए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक पर्टिकुलर बड़ी वैल्यू को के बाद, ठीक है। तो ये एन नॉट जो है वो एक गिवन बड़ी वैल्यू है, ठीक है, जिसके बाद से हमेशा जो है C G N F N के नीचे ही रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पर अगर आप इस नोट्स को एक बार पढ़ लेते हो और वीडियो के साथ देख लेते हो, I can not believe कि आपको Big O, Big Omega और Big Theta समझ में ना आए, क्योंकि मैंने मैथमेटिकल डेफिनेशन जो है इसको बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई करके नोट्स में डाला है और वीडियो को नोट्स के साथ सिंक करा के बनाया है। तो I don't think कि कोई भी प्रॉब्लम आप लोगों को होने वाली है। तो ये आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। और बहुत सारे बैड प्लेयर्स मार्केट में हैं जो कि मेरे नोट्स को और मेरा जो काम होता है उसको पैसों में बेचते हैं दूसरों को विदाउट माई परमिशन, मुझे पता भी नहीं चलता है और मेरे नोट्स वगैरह बिक रहे होते हैं। अ, मेरा रिसेंटली मेरे साथ ऐसा हुआ है। तो आप लोग शेयर करो अपने कॉलेज में, इधर उधर व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में, तो ऐसा नहीं होगा, ऐसे होने के चांसेस कम रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेंगे ये सारे नोट्स। तो ये Big Theta नोटेशन भी मैंने आप लोगों को बताया कि भाई एक चीज़ Big Theta तब होती है जब वो Big O भी है और Big Omega भी है, और हम दोनों इन दोनों इक्वेशंस को यूज़ करके एक नई इक्वेशन निकाली और उसका ग्राफ बनाया और हमने ये देखा कि ये लोअर और अपर दोनों बाउंड एफ एन को, अ, करती है और इससे हमको एक बिगर पिक्चर देखने को मिलती है। अगर हम कहते हैं कि कोई एक, अ, फंक्शन है वो Big Theta of G N है, तो हमें जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है एल्गोरिदम की, उसका एक वाइडर पिक्चर मिलती है देखने को, हमें एक अच्छी बेहतर पिक्चर मिलती है। इसीलिए जब भी कोई आपको ऑर्डर ऑफ पूछता है एग्जाम्स वगैरह में, तो इट इज़ हाईली सजेस्टेड कि आप लोग आंसर अपना Big Theta में ही दें, क्योंकि Big Theta में आप आंसर दोगे तो वो ऑटोमेटिकली Big O भी होगा और Big Omega भी होगा। जैसे कि हमने यहाँ पर डेफिनेशन में देखा ही है कि अगर वो Big O भी है और Big Omega भी है, तो आप हमेशा अपना आंसर Big Theta में ही देना, अनटिल अनलेस आपको स्पेसिफाई ना करके दिया हो आपके एग्जामिनर ने, इंटरव्यूअर ने, या फिर जहाँ भी आप हैं, जब तक वो आपको स्पेसिफाई करके नहीं दिया गया है कि क्या करना है, मैं कहूँगा कि आप हमेशा Big Theta में अपने आंसर को रिपोर्ट करें। ये ग्राफ्स को आप खुद से ड्रॉ करें और कुछ फंक्शंस को वेरीफाई करें। अब जैसे मैंने यहाँ पर आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया, लेकिन उससे भी पहले which one of these to use, मैंने बोला है कि देखो भाई Big Theta है वो एक बेटर पिक्चर देता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Big O और Big Omega है वो आपको यूज़ नहीं करना है। अगर आपका क्वेश्चन ही है कि भाई Big Omega को वेरीफाई करो, तो डेफिनेटली आप लोग Big Omega को ही वेरीफाई करोगे, वहाँ पर Big Theta का कोई काम नहीं होगा। लेकिन अगर आपको कोई पूछता है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और आपको पूछता है कि भाई इसका ऑर्डर बताओ, तो आप लोग हमेशा Big Theta में अपने आंसर को रिपोर्ट करें। ये आप लोगों के लिए मेरा एडवाइस है। और आप लोग उसी के साथ साथ ज्ञान रखें Big O का और Big Omega का। जब भी आप एक टेक्निकल इंटरव्यू दे रहे हो और आपसे कोई इंटरव्यू ये क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आप एक काउंटर क्वेश्चन कर सकते हो, या फिर आप जवाब के साथ काउंटर क्वेश्चन कर सकते हो। जैसे आपको अगर किसी ने बोला कि टाइम जो है वो n square plus n plus two है, तो आप बोलो कि भाई देखो ये Big O of n square है और Big Theta of n square है, लेकिन ये Big O of n to the power four भी है। अगर किसी ने आपसे Big O पूछा है तो कहना Big O तो n to the power four भी हो सकता है। अगर ऑर्डर ऑफ पूछा है तो आप अपना आंसर Big Theta में रिपोर्ट करोगे। अगर आप इंटरव्यूअर को या फिर जो भी आपका टेस्ट ले रहा है उसको ये वाइब्स दोगे कि भाई आपको Big Theta, Big Omega और Big O ये तीनों का अच्छा ज्ञान है मैथमेटिकल, तो आपको बाकी जो इंटरव्यू इंटरव्यूईज हैं यानी कि जो बाकी कैंडिडेट्स हैं उनके सामने एक अलग ही एज मिलेगा, आपको उनके सामने प्रेफरेंस दी जाएगी, इस बात में कोई शक नहीं है। तो इतना हम लोग बस देखेंगे इस चीज़ को, और अब हम जो आने वाले वीडियोस में करेंगे वो हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, लेकिन उससे भी पहले एक क्विक क्विज कि प्रूव करो कि ये Big O of n cube है। मैंने इस तरह के क्वेश्चन कराए अभी थोड़ी देर पहले, तो मैं कहूँगा कि आपको वेरीफाई करना है इसको, इक्वेशन में डाल डाल के कांस्टेंट की वैल्यू को लेना है और इसका ग्राफ रफली प्लॉट करके या तो आप वैसे कर लें, या फिर आप क्या करें कि कोई कांस्टेंट की वैल्यू अगर आप सी और एन नॉट ढूंढ पा रहे हो तो आप अपने पॉइंट को प्रूव कर सकते हो इन इक्वेशंस में डाल के। वंस अगेन ये थोड़ा मैथमेटिकल लगेगा आपको, बहुत ज़्यादा लगेगा मैथमेटिकल, और आपको लगेगा कि यार ये तो मैं याद ही नहीं रख सकता। कोई बात नहीं, आप बस इतना याद रखें कि यहाँ पर आपका जो Big O है वो क्या करता है, वो अपर बाउंड डिस्क्राइब करता है, ठीक है। आपका Big Omega lower bound describe करता है। और ये नोट्स आपके पास होने वाले हैं, तो आपका अगर कल इंटरव्यू है तो एक दिन पहले आपने ये नोट्स देख लिए और सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। देयर इज़ अ चांस कि आप थोड़ा थोड़ा भूल सकते हो अगर आप बहुत दिन के बाद इस, अगर इस क्वेश्चन से इनकाउंटर करो, बट नोट्स इसीलिए बनाए यार, नोट्स आप देख के रिवाइज कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं एक और चीज़ दिखाऊंगा आप लोगों को वीडियो ख़त्म करने से पहले, जो कि मैंने पिछली पीडीएफ में भी डाले थे। अगर आपने पिछली पीडीएफ एक्सेस करी है तो आपके पास ये वाली पीडीएफ होगी, time complexity and Big O वाली। और इसमें यहाँ पर मैंने क्या किया था, आप लोगों को एक ग्राफ ऐड करके दिया था, जो कि मैंने एक लिंक से डाला था, स्टैक ओवरफ्लो के लिंक से। उसमें क्या है कि सारे रन टाइम्स को यहाँ पर प्लॉट करके दिखाया हुआ था, तो मैंने उन्हीं को जो है, उन्हीं रन टाइम्स को यहाँ पर सॉर्ट करके रख दिया। तो ये बेटर से वर्स की तरफ जा रहे हैं। Big O of one is the best. जब मैं Big O कह रहा हूँ तो just assume I am talking about big theta, the best big O which is big theta, ठीक है। तो यहाँ पर big O of one, big O of log n, big O of n, big O of n log n, और ये यहाँ पर बढ़ते क्रम में ये आ रहा है, ठीक है। तो ये कॉमन रन टाइम्स है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही रन टाइम आपको देखने को मिलेंगे। आपको अपने एल्गोरिदम कैरियर में जब भी आप algorithms के साथ काम कर रहे हैं, इससे ज़्यादा रन टाइम्स देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये सबसे ज़्यादा कॉमन है, आप लोग जो है इसलिए ये कम से कम टेबल आपको ऊपर ऊपर से आइडिया होना चाहिए कि भाई देखो कोई भी वैल्यू ले लो तो लॉग एन जो है वो बड़ा रहेगा वन से, और जो एन है वो बड़ा रहेगा यहाँ पर आपका लॉग एन से। एक बड़ी वैल्यू के लिए एन लॉग एन बड़ा रहेगा एन से, और सिमिलरली ये पूरी जो ट्रेन है चलती जाती है। और कोई भी अगर आप स्पेशल पॉलिनोमियल लो तो आपको पता होना चाहिए वो कहाँ फिट होगा। और बाकी चीज़ तो आप लोग को बस सिंपली एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, या तो आपको कोड देके और उसका Big O पूछा जाएगा, या फिर आपको इक्वेशन देके उसका Big O पूछा जाएगा, या Big Omega Big Theta भी पूछा जा सकता है। तो इक्वेशन से तो मैंने बता दिया कैसे करना है, कोड देखकर अब मैं बताऊंगा आप लोगों को आने वाले वीडियोस में कि कोड को देख के कैसे पता लगाएं Big O है एन स्क्वायर या फिर Big O एन क्यूब है, एन टू द पावर फोर है, एन लॉग एन है, वो सब चीज़ें जो है हम लोग बात करेंगे। आप लोग आने वाले वीडियो ज़रूर देखना, और ये playlist को शेयर करने के साथ साथ आप लोग वीडियोस को लाइक वगैरह करो ताकि इस तरह के जो एफर्ट्स हैं वो मैं बाकी कोर्सेज में भी आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। आई होप आप इस वीडियो को लाइक शेयर और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दिखाओगे। मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ, नोट्स बनाता रहूँगा और आप लोग को प्रोवाइड कराता रहूँगा। डिस्क्रिप्शन से आप लोग डाउनलोड कर लेना। कोई और रिसोर्स मुझे मिलती है फ्यूचर में वो भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगा। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.